नमस्कार, डेली Editorial Analysis से संबंधित आज के इस वीडियो में आपका स्वागत है। ये रहा आज का टॉपिक। देखिए, टॉपिक है कि how PM Janman can help particularly vulnerable tribal groups. इसे लिया गया है indian express से और यह काफी महत्वपूर्ण है हमारे जीएस पेपर वन और टू के लिए। जीएस पेपर वन में यह इंडियन सोसाइटी के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है, जबकि जीएस पेपर टू में यह गवर्नेंस के दृष्टिकोण से काफी महत्वपूर्ण है। और इससे संबंधित जो प्रश्न है वो प्रश्न है कि पीएम जनमन से संबंधित सभी आयामों को बताएं। तो चलिए शुरुआत करते हैं हम इस article के। अब जैसा कि हमें पता है कि केंद्रीय मंत्रिमंडल ने प्रधानमंत्री जनजाति आदिवासी न्याय महाअभियान संक्षेप में पीएम जनमन इसे मंजूरी दे दी है। इसका उद्देश्य क्या है वह थोड़ा ध्यान से सुनिए। इसका उद्देश्य है कि पीवीटीजी परिवारों, अब यह बात आपके दिमाग में आ रही होगी कि पीवीटीजी क्या है, तो हम आगे के स्लाइड में देखेंगे कि पीवीटीजी क्या है। पहले इसे आप एक एक कर ध्यान से सुनिए। पीवीटीजी परिवारों और बस्तियों को सुरक्षित आवास, दूसरा स्वच्छ पेयजल और स्वच्छता, तीसरा शिक्षा, चौथा स्वास्थ्य और पोषण तक बेहतर पहुंच, पांचवा सड़क और दूरसंचार कनेक्टिविटी और अंत में छठा स्थायी आजीविका के अवसर, इन जैसी बुनियादी सेवाओं को प्रदान करना। इसके अलावा निर्णय यह भी लिया गया है कि प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, सिकल सेल रोग उन्मूलन, टीबी उन्मूलन, 100% टीकाकरण, पीएम पोषण, पीएम जनधन योजना, इन जैसी जो भी योजना है उनको एक सैचुरेशन लेवल तक ले जाना है। मतलब कि एक निश्चित सीमा तक तो ले ही जाना है। यहां तक का मतलब है कि लाभार्थियों की संख्या इतनी तो होनी ही होनी चाहिए। अब हम बात यह करते हैं कि पीवीटीजी क्या है। तो PVTG full form particularly vulnerable tribal groups. 1960-61 में डेबर आयोग ने अनुसूचित जनजातियों के बीच असमानता को देखा और उसकी उन्होंने पहचान की और उसके बाद आदिम जनजातीय समूह इस श्रेणी का निर्माण हुआ और 2006 में इस श्रेणी का नाम बदला गया और नाम बदलकर कर दिया गया विशेष रूप से कमजोर जनजातीय समूह या पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स। शुरुआत में इसमें बावन समूहों को रखा गया, बाद में इसका विस्तार किया गया और विस्तार करने के बाद भारत के 18 राज्यों और एक केंद्र शासित प्रदेशों को शामिल करते हुए समूहों की संख्या बढ़कर हो गई 75, जिसमें अगर हम संख्या की बात करें तो 28 लाख लोग शामिल हैं। मुख्य रूप से पीवीटीजी महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु में रहते हैं। उसके बाद अगर हम इन समूहों की विशेषता की बात करें तो इसकी विशेषता क्या-क्या वो देखिए। पहली, कृषि पूर्व जीवन शैली, मतलब कृषि पूर्व जीवन शैली ये जीते हैं। दूसरा, इनकी साक्षरता काफी कम है। तीसरा, कि इनकी आबादी काफी छोटी है और ये स्थिर है, और अगर इसकी अर्थव्यवस्था की बात करें तो वह निर्वाह आधारित अर्थव्यवस्था है।
और जनसंख्या का आकार पीवीटीजी समूहों के बीच काफी अलग-अलग है। वो इस तरीके से कि कुछ समूहों की संख्या तो हजार से भी कम है, जैसे कि ग्रेट अंडमानी संख्या लगभग 50 है और ओंगे जिसकी संख्या लगभग 100 है। उसके अलावा 1 लाख से अधिक संख्या वाले भी लोग हैं, जैसे महाराष्ट्र के मारिया गोंड और उड़ीसा में सौरा। और मध्य भारत में जो बिरहोर है, इन जैसी भी कुछ जनजातियां हैं जो स्थिरता का सामना इन्हें करना पड़ रहा है, मतलब कि वे उसी संख्या में बने हुए हैं, ना बढ़ रहे हैं ना घट रहे हैं, जबकि ओंगे और अंडमानी में गिरावट देखी जा रही है। अब इसमें यहां पर यह है कि पीवीटीजी के विकास में आखिर क्या चुनौतियां हैं। तो पीवीटीजी के विकास में जो चुनौतियां हैं जरा उस पर हम नजर डालते हैं। सबसे पहली बात यह है ये काफी आइसोलेट रहते हैं, मतलब अलगाव वाला जीवन जीते हैं। उसके बाद इनकी जनसंख्या काफी कम है, साथ ही साथ विशिष्ट सामाजिक, आर्थिक और इनकी सांस्कृतिक अपनी विरासत है, विशेषता है, जिसके कारण ये गंभीर रूप से मार्जिनलाइज्ड है, हाशिए पर है। फिर आगे अगर हम देखें, बुनियादी सेवाओं तक इनकी पहुंच काफी सीमित है, सामाजिक रूप से भेदभाव से ग्रसित है और विकास और प्राकृतिक आपदाओं के विस्थापन की संवेदनशीलता से संघर्ष करते हैं। इसका मतलब यहां पर है कि जब प्राकृतिक आपदाओं जैसी चीज आती है तो फिर यहां पर इनका जो विस्थापन होता है, इस विस्थापन का भी इनकी संख्या पर, इनकी जनसंख्या पर असर पड़ता है। और इनका राजनीतिक प्रतिनिधित्व बहुत ही कम है, जिससे यह होता है कि निर्णय लेने संबंधी जो भागीदारी होती है उसमें इनका प्रतिनिधित्व काफी कम होता है। उसके अलावा मुख्य धारा का समाज, मतलब जनरली अगर हम अपने समाज की बात करें तो मुख्य धारा का जो समाज है, जो मेन स्ट्रीम सोसाइटी है, अक्सर इन पीवीटीजी के पारंपरिक ज्ञान और उनकी प्रथाओं को नजरअंदाज करते हैं। उसके अलावा इनकी अपनी पारंपरिक आजीविका और संसाधन का जो अधिकार है उसको नुकसान हो रहा है। इनके जो गैर लकड़ी वन उपज के लिए बाजार ज्ञान है वह भी इनका काफी कम है और साथ ही साथ बिचौलिया द्वारा इनका शोषण होता है और इन सब से उनका जो पारंपरिक व्यवसाय है उनको हमेशा खतरा रहता है। उसके अलावा अगर हम देखें पीएम जनमन से भिन्न अगर हम देखें तो सरकार ने अभी तक कौन-कौन सी योजनाएं इनके लिए शुरू की है। तो देखिए, केंद्र सरकार हो या राज्य सरकारें हो, तो पीवीटीजी को समर्थन देने के लिए कई पहल की शुरुआत हो चुकी है। जैसे एक हम देखते हैं पीवीटीजी विकास योजना। अब यह क्या है, तो पारंपरिक ज्ञान को सुरक्षित करते हुए, बचाते हुए शिक्षा, स्वास्थ्य देखभाल और आजीविका के अवसर पीवीटीजी को प्रदान करना। दूसरा देखिए, प्रधानमंत्री जनजातीय विकास योजना, यह क्या है, तो यह न्यूनतम समर्थन मूल्य पर बाजार संपर्क और लघु वन उपज की खरीद पर यह योजना केंद्रित है, जिसका उद्देश्य पीवीटीजी को लाभ देना। साथ ही साथ अन्य महत्वपूर्ण योजनाएं भी हैं, जैसे प्रधानमंत्री आदि आदर्श ग्राम योजना, एकीकृत जनजाति विकास परियोजना, जनजाति उपयोजना, ये सभी इसके अंतर्गत शामिल है, जिनका सामूहिक लक्ष्य है इन जनजातियों का समग्र और व्यापक रूप से विकास करना। उसके अलावा एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालय, वन अधिकार अधिनियम 2006 के तहत भूमि स्वामित्व, जनजातीय अनुसंधान संस्थान योजना को समर्थन, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अधिनियम उन्नीस सौ नवासी, पंचायत अधिनियम जैसे अतिरिक्त उपाय उन्नीस में और आरक्षण के द्वारा सीधी भर्ती से शिक्षा, स्वशासन और भेदभाव के खिलाफ सुरक्षा में इनको मदद देने के पूरे प्रयास किए जाते हैं ताकि यह समाज की मुख्य धारा में शामिल हो सके। लेकिन इन सबके कार्यान्वयन में चुनौतियां, वो चुनौतियां क्या है? पहली चुनौती यह है कि संसाधन तक इनकी जो पहुंच है वो काफी सीमित है, इनके मध्य जागरूकता की कमी है और अलग-अलग पीवीटीजी समूह के अगर हम व्यवहारों को देखेंगे तो उन व्यवहारों में काफी भिन्नताएं हैं। इस कारण जो भी योजनाएं चलाई गई है वह योजना इफेक्टिव रूप से अभी तक काम नहीं कर पाया। तो फिर सवाल यह उठता है कि पीएम जनमन इनसे कैसे भिन्न है, मतलब अभी तक जो योजनाएं चलाई गई उससे कैसे पीएम जनमन भिन्न है। तो सबसे पहली बात यह है कि पीएम जनमन के अंतर्गत इन्हें उचित पहचान और इनको उचित मान्यता दी जाएगी। वह इस तरीके से, क्योंकि पीवीटीजी के मान्यता और पहचान के मानदंडों की बात करें तो वह काफी पुराना हो चुका है, जिसकी व्यापक आलोचना की जा रही है। तो अब यहां पर यह हो रहा है पीएम जनमन के अंतर्गत कि पीवीटीजी की उचित पहचान दिलाई जाएगी और उनको उचित मान्यता दी जाएगी ताकि उनको लेकर भ्रम की स्थिति ना हो और जो सूची बनती है आदिवासियों की और पीवीटीजी की, तो उन दोनों में उनका नाम ना हो, बल्कि उनका नाम पीवीटीजी में ही शामिल हो ताकि भ्रम की स्थिति ना हो। उसके अलावा सहभागी बॉटम अप दृष्टिकोण, ये क्या है? तो बॉटम अप दृष्टिकोण नीति निर्माण की एक ऐसी प्रक्रिया होती है जिसमें नीति निर्माण जो होता है वह नीचे से ऊपर की ओर होता है। मतलब ये कि जो सही हितधारक होते हैं, जिनके लिए योजना बनाने का प्रयास किया जाता है, उनके बीच रहकर योजना से संबंधित सही मुद्दों की पहचान की जाती है और फिर योजना का निर्माण किया जाता है। इससे यह होता है कि योजना काफी इफेक्टिव होता है। तो यही है सहभागी बॉटम अप दृष्टिकोण। इसमें क्या किया जाएगा वो देखिए। तो यह निर्णय लेने, भूमि के अधिकारों, सामाजिक समावेशन और सांस्कृतिक संरक्षण को संबोधित करने में पीवीटीजी को सक्रिय रूप से शामिल करता है। उसके अलावा यह समुदाय आधारित रणनीति जो है यह उनकी सांस्कृतिक प्रथाओं, उनके विश्वासों, उनकी परंपराओं को अपनाती है। इसमें यह होगा कि इससे विकास परियोजना की जो योजना है उसके कार्यान्वयन में और इसकी निगरानी में पीवीटीजी की जो भागीदारी है वह सुनिश्चित हो पाएगी। उसके अलावा तीसरा क्या है, आजीविका संवर्धन। ये क्या है? तो सबसे पहली बात इसमें यह है कि पीवीटीजी को भूमि और ऋण या उनको आवंटित किया जाएगा। तो इस तरीके से जो इनको संसाधन प्राप्त होगा, इससे स्थायी आजीविका को प्राप्त करने में उन्हें काफी मदद मिलेगी और भूमि स्वामित्व जो मिलेगा उनको, इससे वन संसाधनों तक पहुंच भी उनकी सुरक्षित हो जाएगी। और महत्वपूर्ण बात यहां पर यह है कि जो फॉरेस्ट राइट एक्ट है उसकी धारा तीन एक ई, इसमें आदिम जनजाति समूहों और पूर्व कृषि समुदायों के अधिकारों का यह जो फॉरेस्ट राइट एक्ट की धारा है यह उसका समर्थन करता है। उसके अलावा अगर हम देखें तो उद्योग भागीदारी के माध्यम से, मतलब उद्योग में अगर उनकी भागीदारी को बढ़ाया जाए तो इस माध्यम से पारंपरिक प्रौद्योगिकियों और उनके कौशल वृद्धि को प्रोत्साहन मिलेगा। इससे सतत विकास में वो तो शामिल होंगे ही होंगे, साथ ही साथ उनकी जो अपनी सांस्कृतिक विरासत है वह भी काफी सुरक्षित हो जाएगी। फिर नेक्स्ट यहां पर है स्वास्थ्य, पोषण और शिक्षा, यह तो काफी महत्वपूर्ण है। अब इसमें क्या किया जाएगा वो देखिए।
जो पीवीटीजी है वो अभी भी दूर दराज के क्षेत्र में रहते हैं, तो दूर दराज के क्षेत्र में रहने वाले इन पीवीटीजी समुदायों में स्वास्थ्य सेवा प्रदान करने के लिए मोबाइल मेडिकल हेल्थ यूनिट इन जैसी आउटरीच रणनीतियां काफी महत्वपूर्ण होंगी, जिसकी बात पीएम जनमन में की गई है। अब इन रणनीतियों में यह किया जा रहा है कि किशोर गर्भावस्था जैसे विशिष्ट स्वास्थ्य मुद्दे और जो भी संवेदनशील स्वास्थ्य मुद्दे हैं, देखभाल है, तो उससे संबंधित जो कार्यकर्ता है उन कार्यकर्ताओं के मदद से इस समुदाय के भीतर जो लोग हैं उन लोगों के साथ मिलकर काम करने से संबंधित रणनीतियां इसके अंतर्गत शामिल की गई है। और तो और विश्वसनीय पारंपरिक चिकित्सकों के साथ सहयोग पर भी पीएम जनमन जोर देता है। इससे यह होगा कि जटिल स्वास्थ्य समस्याओं के समाधान में यह काफी सहायता कर सकता है। फिर अगर हम आगे देखते हैं तो बात आती है शिक्षा की, तो इनकी संस्कृति और इनकी भाषा को पाठ्यक्रम में शामिल करने की बात है और साथ ही साथ इनको परिवहन प्रदान किया जाएगा ताकि वो शिक्षण संस्थान तक पहुंच सके और जो पीवीटीजी है उनके जो सांस्कृतिक संदर्भ है उनके बारे में जो शिक्षक है उन शिक्षकों को प्रशिक्षण देना भी इसके अंतर्गत शामिल है। इससे शिक्षा की पहुंच में विस्तार होगा। बात करते हैं हम अंतिम उद्देश्य की, वह है बुनियादी ढांचे का विकास। देखिए अभी तक क्या होता है, सर्वेक्षण की कमी रही है और उनकी क्या अप्रोप्रिएट उनकी जनसंख्या है उससे संबंधित जो आंकड़े हैं वो नहीं है। तो उसमें यह होता है कि पीवीटीजी की जो बस्तियां होती हैं अक्सर उनमें यह देखा गया है कि प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना, प्रधानमंत्री आवास योजना और जल जीवन मिशन इन जैसी योजनाओं के मानदंड को वह पूरा नहीं कर पाते हैं। तो ये जो बुनियादी सेवाएं हैं उन तक नहीं पहुंच पाती है। उसी तरीके से तब इसमें पीएम जनमन के अंतर्गत क्या किया गया है कि आवास, पानी, स्वच्छता, बिजली और कनेक्टिविटी तक पहुंच में सुधार के लिए बुनियादी ढांचा योजनाओं के दिशा निर्देश में ही ढील दे दी गई है। तो इसका मतलब है कि अब पहले की तुलना में ये जितनी भी योजनाएं हैं उनकी पहुंच इनकी बस्तियों तक हो जाएगी। और एक महत्वपूर्ण बात की गई, महत्वपूर्ण बात यहां पर यह कही गई है कि विकास योजना के लिए ग्राम पंचायत आधारित दृष्टिकोण को हटा दिया गया है, बल्कि टोला आधारित दृष्टिकोण को अपनाने की बात पीएम जनमन के अंतर्गत की गई है। इसका उद्देश्य यहां पर यह है कि जो भी बुनियादी ढांचे हैं उनकी पहुंच उन तक जल्द से जल्द हो सके। अब देखिए एक गांव है और उस गांव में कई अलग-अलग टोले होते हैं, तो यहां पर बात क्या हो रही है, टोला आधारित विकास की बात हो रही है। तो ये काफी एक अच्छा दृष्टिकोण है और ये हमारे जीएस पेपर वन और जीएस पेपर टू के दृष्टिकोण से काफी महत्वपूर्ण ये हमारा टॉपिक है। और ओवरऑल भारत के दृष्टिकोण से तो महत्वपूर्ण है ही, क्योंकि हम सीमांत समुदाय की बात कर रहे हैं जो अभी तक समाज की मुख्य धारा में शामिल नहीं हो पाए हैं और उसको शामिल किया जा रहा है। तो इस प्रकार डेली Editorial Analysis के अंतर्गत हमने यहां पर यह देखा कि जो पीवीटीजी ग्रुप है उससे संबंधित योजना, उससे विभिन्न आयाम, उसके मार्ग की चुनौतियां। इस तरह इस वीडियो को हम ये समाप्त करते हैं, फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.